मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. ठाणे में एक बॉडी बिल्डिंग में अपना करियर बना रहे और एक जिम ट्रेनर के तौर पर काम कर रहे sankalp bhatkar नाम के व्यक्ति का एक हफ्ते पहले ही अपने बुजुर्ग पिता से घरेलू झगड़ा हुआ था और इसी गुस्से को दिल में रखकर इस ट्रेनर ने बुजुर्ग मां-बाप पर जानलेवा हमला किया है। इस हमले में बूढ़ी मां की मौत हो गई है, जबकि वृद्ध पिता गंभीर रूप से घायल हो गया है। उनका एक निजी अस्पताल में इलाज चल रहा है। माता-पिता पर जानलेवा हमला कर ये ट्रेनर आरोपी फरार हो गया था, मगर पुलिस ने इसे कुर्ला के नेहरूनगर से गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि बॉडी बिल्डर sankalp bhatkar का एक सप्ताह पहले अपने बुजुर्ग मां-बाप से घरेलू विवाद हुआ था। इस झगड़े से बौखलाए sankalp bhatkar ने अपने 77 वर्षीय पिता विलास मुकुंद भाटकर और 66 वर्षीय मां विनीता विलास भाटकर पर गुरुवार 11 मई की दोपहर को करीब 12 बजे के आसपास धारदार चाकू से वार कर दिया। इस हमले में आरोपी की मां विनीता भाटकर गंभीर रूप से घायल हो गई हैं और खून बहने के कारण उनकी मौके पर ही मौत हो गई। बुजुर्ग पिता विलास भाटकर भी गंभीर रूप से घायल हुए हैं और उनका घोड़बंदर के एक निजी अस्पताल में इलाज चल रहा है। संकल्प खुद एक प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर हैं और जिम ट्रेनर के तौर पर भी वो काम करते हैं, लेकिन उनकी बॉडी बिल्डिंग के दौरान शुरुआती जानकारी सामने आ रही है कि वह काफ़ी मात्रा में स्टेरॉइड ले रहे हैं और इससे उनके दिमाग पर असर पड़ा है। अपने बुजुर्ग माता-पिता पर हमला करने के बाद आरोपी sankalp bhatkar मोटरसाइकिल लेकर फरार हो गया था। इस मामले में कासरवडवली पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज किया गया है और कासरवडवली पुलिस ने अपराध की गंभीरता को समझते हुए आरोपी sankalp bhatkar की तलाश के लिए टीम गठित की थी। पुलिस ने आरोपी की तलाश शुरू की और कुछ ही घंटों में आरोपी को कुर्ला के नेहरूनगर से गिरफ्तार कर लिया गया है और आगे पुलिस इस पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रही है।